Hello my lovely friends, welcome back to my channel. ये जो लुक आप देख रहे हैं अभी मेरी, ये है ट्रिपल शेड आई शेडो। तो ये लुक आप कैसे अचीव कर सकते हैं ये देखने के लिए आप मेरी इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी कि ये आई शेडो आप अपने खुद घर पे कैसे बहुत ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं कि ये आई शेडो आप घर पे कैसे लगा सकते हैं। और हाँ, अगर आपको ये आज का मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी आईलिड्स के ऊपर मैं Maybelline का एज रिवाइंड कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। आज मैं थोड़ी सी <laughs> बुरी लग रही हूँ क्योंकि मैंने हेयर वॉश किया था तो मैंने ऐसे बाल ऊपर करके रबड़ बैंड लगा लिया था। Oh my god, I am looking so ugly. ये जो कंसीलर है मैंने आईब्रो बना लिए थे, तो मैं आईब्रो के जो साइड के एजेस हैं उनको क्लीन कर रही हूँ कंसीलर के साथ में। और मैंने अपनी आईलिड्स के ऊपर भी आई कंसीलर लगा लिया था। अब मैं Sfr का eye shadow pallate ले रही हूँ, तो उसमें पहले मैं dark brown earthy brown shade लूँगी जो मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई करूँगी। फ्रेंड्स, शायद आपको यहाँ पे डॉगी के बार्किंग की पीछे से आवाज़ आ रही होगी। ये मेरे पड़ोस में एक डॉगी, वो बड़ा ही शोर मचाता भी, मैंने डोर्स भी क्लोज किए हुए हैं फिर भी शायद आपको शायद आवाज़ आ रही होगी, तो इस डिस्टर्ब डिस्टर्बेंस के लिए I am sorry. ये मैंने ब्राउन शेड का आई शेडो अपनी दोनों क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई कर लिया। मैं आपको क्लोज करके भी दिखाती हूँ। ये मैंने एक फ्लफी ब्रश लिया है। फ्लफी ब्रश के साथ में ये जो आई शेडो है ब्राउन शेड का, वो मैं पूरी आईलिड्स के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ ताकि ये मेरी स्किन के साथ में मेल्ट हो जाए। ये देखिए बड़ा प्यारा सा लुक आ रहा है उसका। अब मैं कंसीलर लेके अपनी जो कैप है उसको थोड़ा सा सेट करूंगी कंसीलर के साथ में। फ्रेंड्स, जब भी आपने आई शेडो लगानी तो सबसे पहले आईलिड्स के ऊपर आप दोबारा से कंसीलर ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि जो आई शेडो होती ना तो कई बार उसका जो शेड होता है ना वो प्रॉपर नहीं आता जैसा हमें चाहिए होता है। So slowly I am applying this concealer so that it can uh, set on my eyelids. Sorry for my bad bad <laughs> close face. <laughs> Oh my god, पता नहीं आज कैमरा कैसे मैंने रख लिया था, सेट ही नहीं हो रहा था।
ओ माय गॉड, इतनी बुरी शायद आज तक मैं किसी वीडियो में नहीं लगी होंगी। अब फ्रेंड्स मैंने वही Sfr के eye shadow pallate से पहले मैंने जो पैरेट ग्रीन शेड है उसको उठाया है, तो वो मैं अपने आउटर वी के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। और मैं तब तक ये ग्रीन शेड लूँगी जब तक मुझे जो मेरा मनपसंद का ग्रीन शेड है वो कलर वहाँ पे आईलिड्स के ऊपर ना आ जाए, क्योंकि जो पहले हम ब्रश ब्रश के साथ में जो कर लेते हो वो पहले थोड़ा सा लाइट आता है तो हमें उसको डार्क करना पड़ता है। बाकी गाइस अगर आपको जैसा भी लाइट डार्क जैसा चाहिए आप वैसे अप्लाई कर सकते हो, बट मुझे थोड़ा सा डार्क चाहिए था क्योंकि कई बार वीडियो में ना मैंने नोटिस किया है कि वीडियो में पहले तो हम डार्क लगाते, वीडियो में थोड़ा सा लाइट सा दिखता है, शायद वो लाइट का इफेक्ट होता है जो पता नहीं क्या है। आज मैंने कैमरा शायद ज़्यादा ही फेस के क्लोज कर लिया, मुझे पता नहीं चला, तो थोड़ा सा आईज ऊपर हो गई हैं, बट आगे के वीडियो में आपको प्रॉपर दिखेगा। तो इस चीज़ के लिए I am sorry guys कि ये थोड़ा सा कैमरा मेरा घूम गया था, मुझे पता नहीं चला, मैं काफ़ी वो आई शेडो लगाने में ही बिजी थी तो मैंने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया। बट आगे के वीडियो में मैंने ये गलती देख ली थी तो मैंने कैमरा थोड़ा सा सेट कर लिया था। तो जब तक ये कलर इंटेंस नहीं हो जाता तब तक मैं ग्रीन शेड को अप्लाई करती जाऊंगी आईलिड्स के ऊपर आउटर वी पे। वैसे फ्रेंड्स Sfr का बहुत अच्छा है eye shadow pallate, आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। ये मैंने अमेज़ोन से मंगवाया था, आप भी अमेज़ोन से देख सकते हो। एक्चुअली मैंने दो तीन पैलेट्स मंगवाए थे तो वो मेरे को ढाई तीन हज़ार के पड़े थे। तो इसका बीच में मैं प्राइस आपको देख के बाद में बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। वैसे मैं नेक्स्ट वीडियो में Sfr के eye shadow pallate का रिव्यू कर दूंगी। गाइस ये मैंने अब डार्क पिंक होता है ना, जो रानी शेड होता है, वो मैं ले रही हूँ, वो मैं अपनी आईलिड के सेंटर में अप्लाई करूँगी। ब्लेंड कर रही हूँ अच्छी तरह से। Blend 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 is my friend. इतनी ठंड अभी भी पड़ रही है ना, दिल नहीं करता कि वीडियो बना लें। जिस कमरे में मैं वीडियो शूट करती हूँ फ्रेंड्स, वहाँ पे बड़ी ठंड होती है।
जब तक पिंक शेड आपको अपनी चॉइस का ना मिल जाए, आप पिंक शेड को लेते रहिए और अपनी आईलिड्स के ऊपर अप्लाई करते रहिए। मैंने कम से कम चार पांच स्ट्रोक लिए थे इसके पिंक शेड के, जो डार्क वाला है, तो उसके बाद में ये अच्छा सा बड़ा इंटेंस सा प्यारा सा कलर आ गया था, जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं ना, काफ़ी अच्छी सी लुक आ गई। मैंने दूसरी आइज़ के ऊपर भी अप्लाई कर लिया था आई मेकअप। अब मैंने येलो शेड लिया था Sfr के पैलेट में, मैंगो येलो शेड था ये। इसको भी मैंने कम से कम तीन चार तीन से चार स्ट्रोक लेके फिर अप्लाई किया था। काफ़ी ये आ, है कलर बहुत अच्छे फ्रेंड्स Sfr के पैलेट्स के, बट ये थोड़े से पाउडरी हैं तो इसको अप्लाई करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है और मतलब फेस के ऊपर भी ये काफ़ी थोड़ा सा ना गिर जाता है। तो अगर आप मेकअप करें तो मेकअप वैसे तो मैं आपको ये रेकमेंड करूँगी हमेशा आई मेकअप पहले कीजिए, तो इंस्टाग्राम वाली पोस्ट पे मत जाइए जो जैसे आजकल ना मतलब कि ट्यूटोरियल्स दिखाते हैं। हमेशा आई मेकअप पहले कीजिए, फिर फेस के ऊपर सब क्लीन करके मेकअप वगैरह, तो उसके बाद में ही फेस मेकअप किया कीजिए। ये मैंने Sfr के पैलेट्स में ही ग्लिटर थे, प्रेस्ड ग्लिटर, वो मैंने अपनी पूरी आईलिड के ऊपर अप्लाई करूँगी। सेंटर में नहीं, मैंने मेरे को अच्छा लग रहा था कि मैं पूरे ही आ, मैंने जो ग्रीन येलो मजेंटा सारे के ऊपर मैंने ग्लिटर अप्लाई कर लिया था। एक्चुअली पहले मैं सेंटर में अप्लाई कर रही थी, फिर मैंने पूरे आ, अपनी आईज़ के ऊपर अप्लाई कर लिया क्योंकि काफ़ी क्यूट सी प्यारी सी लुक आ रही थी। ये आप बाद में देख लेना। ये मैंने Maybelline का लाइनर लिया था, मैंने पिन अप लाइनर लगाया जो सिंपल लाइनर होता है, मैंने वो विंग eye liner नहीं लगाया। यही Maybelline का ही कोलोसल मस्कारा है जो मैंने अपने कई वीडियोस में आप देख चुके होंगे, मैं यही लगाती हूँ। इसका जो पिगमेंट है ना बहुत ब्लैक है, बहुत अच्छा है। ये मेरा काफ़ी चल गया, मैं कम से कम लास्ट एक ही वन ईयर से यूज़ कर रही हूँ गाइस, काफ़ी अच्छा है, ड्राई भी नहीं हुआ Maybelline का कोलोसल मस्कारा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरी, अभी मैंने eye lashes नहीं लगाए तो ये ट्रिपल शेड और ग्लिटर लगाने के बाद में ऐसी आइज़ की लुक आई है। लाइनर भी आप देख लीजिए, मैंने सिंपल लगाया है क्योंकि मेरा पूरा फोकस ज़्यादातर इसमें था कि मेरे जो आई मेकअप है वो ज़्यादा दिखे, तो आईलाइनर मैंने पिनअप ही लगाया है। अगर आपको विंग लाइनर पसंद है गाइस तो आप विंग लाइनर भी लगा सकते हो। ये मैंने eye lashes लगा के तो फेस पे मेकअप अप्लाई कर लिया था। अब मैं अपनी ब्रोबन के ऊपर हाइलाइटर लगा रही हूँ। ये miss Clare का हाइलाइटर है गाइस, रोज़ गोल्ड शेड है, ये मेरा फेवरेट है रोज़ गोल्ड। ये देखिए आफ्टर eye lashes अप्लाई करने के बाद में लुक काफ़ी चेंज होती है फेस मेकअप करने के बाद में। अब मैं हाइलाइटर को इनर कॉर्नर पे लगा रही हूँ आइज़ के, क्योंकि ये एरिया जो होता है हमारा थोड़ा सा ब्लैक दिखता है। अब मैंने incolor का ही जो मैंने नया लिया था अभी ये blusher pallate, इसका भी रिव्यू करूँगी। ये मैंने न्यूड शेड अप्लाई किया था।
वैसे इसके सारे शेड काफ़ी अच्छे हैं, बट थोड़े से पाउडरी हैं, बट I like it, अच्छे लग रहे हैं। फ्रेंड्स मैंने नीचे ही, जैसे मैंने ऊपर की आंखों के ऊपर तीन शेड अप्लाई की है ना, मैंने नीचे भी शेडिंग दे दी थी, येलो की, ग्रीन की और हल्की सी ब्राउन की। वो शायद मेरे से स्किप हो गया होगा नीचे वाला जो वाटर लाइन पे हम शेडिंग देते हैं। अब मैंने Maybelline का ही ना जो जेल लाइनर है वो लिया है। ये जेल लाइनर फ्रेंड्स इतना अच्छा है ना, इसका मैंने रिव्यू अपने नायका हॉल में किया था, आपको मैंने दिखाया था। तो ये मैं जेल लाइनर अपनी वाटर लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ। वैसे जेल लाइनर जो होते हैं ना, काफ़ी इनकी स्टे पावर अच्छी होती है, बाकी काफ़ी ध्यान से लगाने पड़ते हैं ये। अब मैं थोड़ा सा फेस मेकअप अपना सेट कर लेती हूँ, बाकी का हाईलाइटर नोज़ पे अप्लाई कर रही हूँ, चिक्स पे भी अभी लगाऊंगी। गाइस अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो शेयर किया कीजिए, क्योंकि मेरे को बहुत व्यूज़ कम आ रहे हैं आजकल, I don't know why. अगर आप लोग मेरी वीडियोस लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाऊंगी। इससे ये मुझे और भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मेरा लेवल बढ़ता है। बट अब मैंने हाइलाइटर को पहले अपनी फिंगर से ही अप्लाई किया था, क्योंकि जो मेरा हाइलाइटर का ब्रश था वो पता नहीं कहाँ पे गिर गया, मेरा मेकअप सामान सारा का सारा रखा हुआ था मैंने, तो मैंने beauty blender के साथ में इसको सेट कर लिया। अब मैं लिप शेड अप्लाई कर रही हूँ। ये गाइज मैंने ना दो ढाई साल हो गए हैं, ये मैंने ना मैक का ना रेड और पिंक का कॉम्बिनेशन था, वो वाला लिप लाइनर था। इसका पीछे का जो नंबर था ना वो थोड़ा सा लाइट हो गया, मेरे को पता नहीं कौन सा ये नंबर है, बट ये मेरे को बड़ा मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। ये इतना अच्छा मैक का है ना लिप क्रेयॉन कि सारा दिन स्टे रहता है। समर्स में तो ये लिप शेड बहुत अच्छा रहता है, काफ़ी ड्राई है, तो मैंने इस पर बाद में ना वो अप्लाई कर लिया था लिप ग्लॉस भी। ये देखिए फ्रेंड्स मेरी final look after face makeup and full eye makeup. Wow, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। I am looking so beautiful. <laughs> Guys ये है मेरी फाइनल लुक। तो मेरे बाल ना थोड़े से वो गीले थे अभी, तो मैंने ज़्यादा कोई हेयर स्टाइल नहीं बनाया, मैंने बस थोड़े से साइड से बाल कर लिए, पीछे को क्लचर लगा लिया और आगे के मैंने दो लिप जो है ना वो मैंने कर्ल किए हैं। तो पंजाबी सूट मैंने डाला है।
जो मेरे आई मेकअप को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। और इयरिंग्स भी मैंने मल्टी कलर के जो मांग टिक्का वो भी लिया है। वाओ, ये मेरे को मांग टिक्का और ये वाला सेट है ना, मेरे को बड़ा प्यारा लगता है। ये आपको मार्केट से कहीं भी मिल जाएंगे। तो गाइज़ आपको मेरा ये आज का ट्यूटोरियल, ये आई मेकअप कैसा लगा, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और प्लीज़ अगर जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मुझे तो जी आई मेकअप बहुत अच्छा लगा। वैसे ये आई आई मेकअप मुझे करना ही था, तो मैंने काफ़ी टाइम से मेरा मन था, तो फिर फाइनली आज मैंने ये अप्लाई कर लिया। Thanks friends for watching my video. तो आप मेरे वीडियोस को ऐसे ही प्यार देते रहिए, लाइक शेयर कमेंट की करते रहिए। Love you guys, see you next video.